Aggregate supply. Aggregate supply क्या होता है? किसी भी इकोनॉमी के अंदर किसी गिवन टाइम पीरियड में वहाँ जितने भी प्रोड्यूसर्स हैं वो कितनी वैल्यू का गुड्स और सर्विसेज बनाने के लिए तैयार हैं, इसी को aggregatesupply कहते हैं। तो it is sum total of value of goods and services that producers are willing to supply in an economy during a period. ठीक है, तो वो जो टाइम पीरियड है उसके अंदर जितने भी प्रोड्यूसर्स हैं वो कितनी वैल्यू के गुड्स और सर्विसेज विलिंग टू सप्लाई हैं, यानी देने के लिए तैयार हैं, इसी को कहा जाता है aggregatesupply. Aggregatesupply is equal to national income. अब ये जो aggregatesupply होता है यही नेशनल इनकम के बराबर होता है। कैसे बराबर होता है भाई? भाई ये जो भी प्रोड्यूसर्स गुड्स और सर्विसेज बेचेंगे, इससे उनके पास जो पैसा आएगा वो किसके पास जाएगा? वो जाएगा सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के पास। जो, जिसने लैंड दिया होगा उसको रेंट मिलेगा, जिसने लेबर दिया होगा उसको वेजेस मिलेंगी, जिसने कैपिटल दी होगी उसको इंटरेस्ट मिलेगा, एंटरप्रेन्योर को जो है वो उसका प्रॉफिट मिलेगा। तो सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को पैसे मिलेंगे। सारे, हाँ, अगर सेक्टर्स को जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को जो पैसे मिल रहे हैं, जो इनकम हो रही है, उसी को नेशनल इनकम कहा जाता है। इसीलिए aggregatesupply को नेशनल इनकम के बराबर माना जाता है। तो अगर मैं बात करूँ कंपोनेंट्स ऑफ aggregatesupply, तो aggregatesupply या income is equal to consumption expenditure plus savings. तो किसी भी इकोनॉमी के अंदर, uh, जो भी इनकम होती है सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन की, उसको या तो वो कंजम्पशन के ऊपर खर्चा कर देते हैं या फिर उनकी सेविंग्स में खर्चा करते हैं या संभाल के रख लेते हैं, अब जैसा ठीक समझे। नेक्स्ट है aggregatesupply या इनकम के दो पॉइंट्स होते हैं, दो फैक्टर्स होते हैं, मैंने आपको बताया कंजम्पशन और सेविंग। कंजम्पशन क्या होता है? Part of income which is consumed, income का वो हिस्सा जिसको हम खर्चा कर देते हैं, यूज कर लेते हैं, ठीक है। सेविंग्स क्या होता है? Part of income which is saved, जिसको हम बचा के रख लेते हैं अपने फ्यूचर यूज के लिए, ठीक है। Aggregatesupply का अगर मैं शेड्यूल बनाऊँ यहाँ पर, तो ये इनकम जब जीरो होती है, हमें पता है तब भी कुछ न कुछ कंजम्पशन किया जाता है। ये वो कंजम्पशन है जिसको हम ऑटोनॉमस कंजम्पशन के नाम से जानते हैं। अब अगर हम कुछ कंज्यूम कर रहे हैं और हमारी इनकम जीरो है, तो वो पैसा आ कहाँ से रहा है? तो ये वो पैसा होता है जो हम हमारी पुरानी सेविंग्स में से यूज करते हैं। तो सेविंग्स अगर हम यूज कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं हमारी सेविंग कम हो रही है, इसीलिए इसको माइनस कहा जाता है। यहाँ माइनस साइन लगाया हुआ मैंने देखिए, और इसी को डिससेविंग कहा जाता है। डिससेविंग का मतलब होता है आपकी सेविंग को कम होना, ठीक है। तो जब आपकी जीरो इनकम है तब भी आपका अगर कंजम्पशन है तो वो कहाँ से आ रहा है? वो आपकी सेविंग्स जो है आप उसको यूज कर रहे हो। तो आप देखिए यहाँ पर धीरे धीरे इनकम बढ़ने लगती है, इनकम के साथ कंजम्पशन बढ़ने लगता है और हमारी डिस सेविंग कम हो रही है यहाँ पे, ठीक है। फिर इनकम और बढ़ी, हमारा कंजम्पशन और बढ़ा, हमारी डिस सेविंग कम हो गई। फिर एक लेवल आता है जहाँ पर हमारी जितनी इनकम होती है उतना ही कंजम्पशन होता है और हमारी सेविंग्स जो है वो जीरो होती है, यानी जितना हमने कमाया सब खर्चा कर दिया, बस ये है कि हमने हमारी सेविंग्स को यूज नहीं किया। फिर ग्रेजुअली अगर इनकम और बढ़ती जाए तो हमारी सेविंग्स चालू होती है, यानी सेविंग्स जो है वो नेगेटिव भी हो सकती है और पॉजिटिव भी हो सकती है। अगर मैं यहाँ पर इसकी बात करूँ हमारी aggregatesupply की, तो aggregatesupply को आपको बताया मैंने, ये होता है कंजम्पशन एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग्स। अगर इन दोनों को प्लस करूँगा तो ये जीरो से स्टार्ट हो रहा है। आप देखिए आपकी ये जो इनकम है और aggregatesupply ये हर लेवल पर एक ही है। ये यहाँ पर टेन है, यहाँ पर टेन है, यहाँ पर थर्टी है, यहाँ पर थर्टी है, यहाँ पर फिफ्टी है, यहाँ पर फिफ्टी है। तो जो मैंने आपसे कहा कि aggregatesupply ही नेशनल इनकम के बराबर होती है, तो ये इसका प्रूफ है, इसको स्केड्यूल के तरीके से समझाया गया। अगर इसके कर्व की बात करें तो कर्व को आप देखिए यहाँ पर, ये जो है आपका नेशनल इनकम है यहाँ पर, यहाँ आपका aggregatesupply है। अब ये जो लाइन है आपकी, ये सेविंग्स की लाइन है। सेविंग्स मैंने आपको बताया था, अगर आपका जीरो इनकम लेवल भी होता है तो भी कुछ न कुछ आपको जो है वहाँ पर खर्चा करना पड़ता है। तो वो कहाँ से आता है आपके पास, आपकी जो सेविंग्स है। तो यहाँ पे सेविंग्स नेगेटिव होती है। फिर एक पॉइंट आता है जहाँ पर आपकी सेविंग्स जो है वो डिस सेविंग्स जो है वो जीरो हो जाती है, यानी जितना आपका कंजम्पशन होता है उतना आप कमाने लग जाते हैं, आपकी इनकम और कंजम्पशन एक्सपेंडिचर बराबर हो जाता है। फिर ग्रेजुअली इनकम बढ़ती जाती है और आपका सेविंग्स भी बढ़ती जाती है। सिमिलरली ये हमारा कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है। कंजम्पशन एक्सपेंडिचर आपकी जीरो लेवल इनकम पर भी कुछ न कुछ आप खर्चा कर रहे थे, जो था आपका ऑटोनॉमस कंजम्पशन। फिर उसके बाद इनकम के साथ साथ आपका कंजम्पशन भी बढ़ता जाता है। अब अगर मैं C प्लस S को यहाँ पर ड्रॉ करूँगा तो ये एक 45 डिग्री लाइन बनती है, C प्लस S, ठीक है। तो aggregatesupply जो है <clears throat> या इनकम की अगर मैं बात करूँ तो इसका जो कर्व बनता है हमेशा 45 डिग्री कर्व होता है। जिस जगह पर आपका कंजम्पशन और aggregatesupply एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं, इसी को ब्रेक इवन पॉइंट कहते हैं। ये ब्रेक इवन पॉइंट वो जगह होती है जहाँ पर आपकी जितनी इनकम होती है उतना आपका कंजम्पशन होता है, आपको अपनी सेविंग्स को यूज करने की जरूरत नहीं है। इसके बाद जो है आपकी aggregatesupply या इनकम बढ़ती जाती है और कंजम्पशन कम हो जाता है। ये इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है यही आपकी पॉजिटिव सेविंग्स हो जाती है। इस जगह पर जब आप अपनी सेविंग्स को ज्यादा यूज कर रहे थे तो ये नेगेटिव में यहाँ चल रहा होता है। तो ये पॉइंट और ये पॉइंट, ब्रेक इवन पॉइंट और ये जो पॉइंट एम है, ये हमेशा एक ही जगह पर आता है। तो अब इस कर्व के बारे में थोड़ा सा बात कर लें।
X axis represents national income, Y axis represents aggregate supply. ये आपका नेशनल इनकम है एक्स एक्सिस पे, वाई एक्सिस पे आपका aggregatesupply है। C is a positive function of Y. Consumption जो है इनकम का एक पॉजिटिव फंक्शन होता है। OB is minimum level of consumption. ये जो ओबी है मिनिमम लेवल ऑफ कंजम्पशन है, ये तब भी आपको करना है जबकि आपकी इनकम जीरो होती है। ये जो एफ पॉइंट है, F is a break even point, that is BEP, where C equal to Y. ये वो पॉइंट है ब्रेक इवन पॉइंट जहाँ C is equal to Y होता है, यानी आपकी कंजम्पशन और इनकम बराबर हो जाती है और आपकी सेविंग्स जीरो हो जाती है। ठीक है, आपकी सेविंग जीरो है और आपका कंजम्पशन आपके इनकम के बराबर है, इसी को ब्रेक इवन पॉइंट कहा जाता है। Any point prior to M means minus S. ये जो एम पॉइंट है इससे पहले अगर आप कहीं भी सेविंग लेंगे तो यहाँ सेविंग आपको माइनस में मिलेगी। Whereas any point after M means M is positive. अभी इस एम पॉइंट के बाद अगर आप कहीं भी देखेंगे तो आपको जो आपकी सेविंग्स मिलेगी वो पॉजिटिव मिलेगी। लास्ट है एस डैश रिप्रेजेंट सेविंग। तो अगर ये नीचे को मैं एस कह रहा हूं तो ये ऊपर का एस डैश हो जाएगा। ठीक है, तो एस जो है नेगेटिव है और ये एस डैश ऊपर का ये आपका पॉजिटिव है। तो ये था आपका aggregatesupply.